दोस्तो मकबूल एहमत साबरी एक ऐसी बहतरीन कवाली सिंगर हैं जिनोंने अपने सिंगिंग से सब पे अपना जादू चलाया इतना ही नहीं साबरी ब्रदर्स के फेमस कवाली ग्रूप के लीडिंग मेंबर भी थे मकबूल साबरी आज के इस वीडियो में हम आपको उनसे ज सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे और उस बैल वाले बटन को भी दबा लिजे दोस्तो मकबूल का जन 12 अक्टूबर सन 1945 को ब्रिटिश रूल में यानि की कल्यान इस्टन पज्जाब में हुआ था उनका जनम तो इंडिया में हुआ था मगर इस लगाओ को देखते हुए उनकी म्यूजिक की तालिम शुरू कर दी गई और उन्होंने शुरुआत में हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक को बहुत ही अच्छे से सीखा और उन्हें ट्रेन किया खुद उनके पिता इनायत हुसें साबरी और उनके बड़े भाई गुल लगों ने उनका गाना इतना पसंद किया कि देखते देखते मकबूल सहाब उस पार्टी के लीडर बन गये इतना ही नहीं उस पार्टी को जॉइन कर लिया इतना ही नहीं बलकि उनके बड़े भाई गुलाम फरीद ने भी उस पार्टी को जॉइन कर लिया और ये कवाली ग उन्होंने कई मशूर कवालिया एक साथ गाई जिसमें से कुछ उनकी मशूर कवाली रही ताजेदारे हरम सक्या और पिला और बाला घल उलाहे लेही मकबूल ने इमाम एहमद रजा की एक कलाम पड़ी जिसका नाम था लम्यती नजरुका जो की चार भाशाओं में एविलेब पोईटरी भी किया करते थे इतना ही नहीं अपने समय के बहतरिन गायकों में मकबूल का नाम सबसे उपर आता था एक अच्छे कवाली सिंगर होने के साथ साथ मकबूल एक ऐसे पोईट रहे जिनोंने कई मशूर कवालिया लिखी भी जैसे कोई मुझे पूछे मैं क्या चा मेरे मिजाज की आवारगी आइना तोड़ दिया पाकिस्तानी फिल्मों में तो मकबूल की कवालिया का जादू था ही लेकिन उनकी कुछ मशूर कवालिया इंडियन फिल्मों में भी दिखाई दी जैसे छाप तिलक सब छोड़ देगी भर्दो जोली दमादम मस्त कलंडर औ पाकिस्तानी टेलिवीजन कॉर्पोरेशन की तरफ से फोर्स क्लास का स्टेटस मिला हुआ था यानि कि साबरी बर्दरस अपने सिंगिंग के लिए पाकिस्तान के साथ साथ और देशों में भी मशूर हुए उन्होंने कई और देशों का भी दोड़ा किया जैसे कि यूरोप अमेरिका, नेपाल, कैनेडा और नियू यूर्क वैसे तो मकबूल और साबरी बर्दरस के एचिवमेंट इतने ज्यादा हैं कि इस वीडियो में बता पाना जैसे की नामुमकिन है चली अब बात करते हैं मकबूल और साबरी बर्दरस के मिलने वाले कुछ अवार्ड की सन 1978 में साबरी बर्दरस को पाकिस्तान के राष्टरपती द्वारा प्राइड अफ परफॉर्मेंस के नवाजा जा चुका है इसके अलावा मकबूल और घुलाम फरीद साबरी को बुलबुले पाक और हिंद के साथ-साथ खुश्रो रंग नाम के अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है और वीडियो के अंत में बात करूँगा उनकी नीजी जीवन और उनके डेथ के बारे में मकबूल के शादी फात्मा जी के साथ हुई थी जिसे उन्हें एक बेटा है जिसका नाम है सुमिल एहमत साबरी और उनकी पांच बेटी और भी है मकबूल के नीजी जीवन से जुड़ी एक पहलू ये भी है कि मकबूल अपने बड़े भाई को ही अपना गुरू मानते थे लेकिन जब फरीद साहब का निदन हुआ तो मकबूल जैसे अंदर से तूट ही गए और तब से वो दुख भरी कविताएं ही लिखने लगे थे और उनका इलाज लगवक दो महीने तक चला लेकिन 11 सितंबर सन 2011 को दिल का दोड़ा पढ़ने से मकबूल का निदन हो गया सच पूछिए तो मकबूल साहब को खोना सिंगिंग की दुनिया का वो कमी है जिसे कोई पूरा नहीं कर सकता तो दोस्तु आज के हमारी इस वीडिय